नमस्कार, मैं डॉक्टर Vinay Shrivastava इस समय Whistler की गंडोला राइड से peak to peak mountain drive पर हूँ और हाईएस्ट माउंटेन से लेकर के दूसरे माउंटेन की हाईएस्ट पीक तक की ये गंडोला राइड इस वक्त स्टार्ट हो चुकी है और हम इस समय वर्ल्ड रिकॉर्ड वाले ट्रैक पर हैं।
Mermaid, no mermaid.
What was there?
Marmot, animal.
Yeah. What kind of animal?
Big, yeah, this big.
Oh.
Fluffy.
Really?
Peak to peak
You saw
Nee, not a mermaid.
Gondola ride world का सबसे लॉन्गेस्ट लिफ्ट ट्रैक है और सबसे हाईएस्ट लिफ्ट ट्रैक है विदाउट सपोर्ट।
Oh my god.
आप देख सकते हैं कि ये जो ट्रैक है without support longest and highest track है वर्ल्ड का और यह वर्ल्ड रिकॉर्ड है। हम इस समय विश्व के सबसे ऊंचे और सबसे लंबे लिफ्ट ट्रैक पर हैं और ये विदाउट सपोर्ट फ्री ट्रैक है।
Yeah, I could.
इसमें किसी प्रकार का कोई सपोर्ट नहीं दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। ये फ्री सपोर्ट है और peak to peak gondola ride है।
We're saying it's made in Germany or something.
Yeah.
Look at how much snow still there.
Yeah.
24 लोगों के बैठने का ये केबिन है।
Dat is omlaag dan omhoog zijn.
Ja.
Going down and then up.
Yeah.
Oh ja.
Op je oren, hè?
Kijk dan hieronder, lijkt wel alsof zo'n paardje ligt, zie je dat?
Ja, precies.
Of zou dat zo zijn geweest om die parel of zo te maken of iets?
Precies.
ये झूलता हुआ ट्रैक है, हवा के सहारे झूलता हुआ ट्रैक है ये।
Weggehaald, zo'n hele lijn.
हजारों फीट की ऊंचाई से हवा के सहारे झूलता हुआ ये लिफ्ट ट्रैक है जो कि वर्ल्ड का सबसे लंबा और सबसे ऊंचा लॉन्गेस्ट ट्रैक है।
So steep. Echt, wat een hoogte.
और चारों तरफ का पैनोरामिक व्यू अद्भुत, अविश्वसनीय और अकल्पनीय है।
Maar het duurt 10 minuten
That is Peak to Peak Gondola Ride.
Het hangt echt hier hoog boven de grond hier, hier naar beneden kijkt.
Ja. Nou, dat riviertje ook weer met dat witte water.
Ja, ja, precies.
Ja, daar zit een kop.
Wat hè?
सामने वाली पहाड़ी पर ये गंडोला जा रहा है। विश्व के सबसे लंबे और सबसे ऊंचे फ्री अनसपोर्टेड लिफ्ट ट्रैक पर। ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो कि Canada के Whistler में स्थापित है।
Is dat een waterval of is dat wat anders? Is dat sneeuw? Zie je dat?
4.25 kilometre का ये ट्रैक है,
Stroompje.
Nee, dat
4.25
Ja, maar het loopt wel. Je ziet daar boven.
kilometre.
Vallen.
और स्टेशन से स्टेशन की दूरी 4.4 किलोमीटर है, यानी कि गंडोला स्टेशन से दूसरे माउंटेन के गंडोला स्टेशन के बीच की दूरी 4.4 किलोमीटर। और इतना लंबा ट्रैक बिना किसी सपोर्ट के हवा में झूल रहा है। देखिए आप, हवा के सहारे झूल रहा है बिना किसी सपोर्ट के। नीचे हजारों फीट गहरी खाई, हजारों फीट गहरी खाई, और बीच एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी के बीच का ये जो ट्रैक है ये बिना किसी सहारे के झूल रहा है और सैकड़ों सालों से ये संचालित है। आसपास का दृश्य बड़ा ही पैनोरामिक और गॉर्जियस व्यू है।
Take the one with the glass.
Yeah.
Look at that high we are.
The river.
दिल थाम कर और सांसें रोककर सभी लोग इस दूरी को निकल जाने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, लेकिन बहुत सुरक्षित है ये।
You see, I can't see this.
No.
I'm too short.
ये देखिए पीछे का रास्ता, जहाँ से अभी हमारी गंडोला वापस इस ट्रैक पर आ रही है। बीच रास्ते तक पहुंच चुके हैं, आधी दूरी लगभग तय होने वाली है और पीछे का विहंगम दृश्य आप देख सकते हैं।
Ja, zie je dat ligt een pad nou. Dat is echt wel.
चारों तरफ पहाड़ और पहाड़ों पर जमी हुई बर्फ और सघन वन, डेजर्ट फॉरेस्ट। इस पूरे माउंटेन पर 5 लाख से भी ज़्यादा अल्पाइन ट्रीज लगाए गए हैं।
What? Oh.
और इस पूरे ट्रैक पर, लॉन्गेस्ट और हाईएस्ट ट्रैक पर केवल 2 stop हैं,
You're too good for
They need it more than I do, I guess.
2 pillars हैं जो कि स्टॉप के लिए दिए गए हैं और बाकी पूरा ट्रैक जो है अनसपोर्टेड है।
Oh, en dan is er ook nog iets wat het evenwicht houdt.
Ja, precies.
Foto's, foto's, foto's. Oh, <laughs> I think if it's too windy, it doesn't go.
Probably not.
It is.
Yeah.
There's a bear.
Was there? Oh.
और इस peak to peak gondola ride के दोनों तरफ अनेक ट्रैकिंग पैथ बने हुए हैं जो कि अलग अलग गांव की तरफ जाते हैं।
Hier is
Boven.
Yeah.
Souvenir from gondola.
और ये पहला स्टॉप आ गया है, जहाँ पर एक सपोर्ट दिया गया है इसे,
Oh, you see the fear in our eyes.
Want to see the place.
Supporting station. केवल 2 सपोर्ट हैं लगभग 4.4 किलोमीटर के ट्रैक में, और पूरा जो 4.2 किलोमीटर का ट्रैक है वो अनसपोर्टेड है। लगभग 11 मिनट की ये राइड है और एक माउंटेन से दूसरे माउंटेन तक पहुंचने में से लगभग 11 मिनट लगते हैं। और ये पूरा 11 मिनट का ट्रैक
Oh ja, heb je ook allemaal. Zie je, dat zijn ook de pistes.
वर्ष का सबसे लंबा और सबसे ऊंचा लिफ्ट ट्रैक है जो फ्री है, अनसपोर्टेड है, बिना किसी सहारे के हवा में झूल रहा है।
Dat was ook een grote gletsjer daar liep, dat was in die twee gezien, hè? Mooi.
और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो कि Canada के Whistler टाउन में बनाया गया है।
Yeah, that's a hike too.
We gonna do hiking up here?
Yeah.
Samenvatting.
और दूसरे माउंटेन peak पर हम बस पहुंचने वाले हैं।
Going down to the city? Or we going up?
Yeah.
Oh.
आप यहाँ से एक और व्यू देखिए।
She's going back up. It went down and then
Ja.
I thought it was like a straight line.
No. They only got two supports.
Ik weet ook niet wat zuid en noord is, maar misschien noord.
So the wire sags
Misschien ook geen blijf liggen.
Oh, is that right?
They were going to go hiking up here.
Zie je gewoon dik en die hout dicht.
Oh.
Het is natuurlijk wel langzaam aan het smelten.
Go to the snow.
Yeah.
और इस माउंटेन ट्रैक पर दूसरे पीक पर हम आ चुके हैं। चारों तरफ केवल बर्फ, बर्फ और केवल बर्फ।
Ja, maar dat is wel kunstmatig. Er zit plastiek tegen.
Ja, dat is ook bij mij niet gezien.
Misschien
Ik vind met de auto naar beneden ook al alleen maar remmen.
Peak to peak gondola ride सफलतापूर्वक यहाँ पर पूरी हो रही है और इसे पूरा करने में
There's the small one there.
Sneeuw heen, zie je dat?
ईश्वर का बड़ा आशीर्वाद रहा है।
Only two
विश्व के सबसे लंबे रास्ते को हमने सफलतापूर्वक पूर्ण कर दिया है।
Yeah.
और ये स्टेशन पर हम आ चुके हैं।
Dus wij kunnen ook gewoon nog een
मैं doctor Vinay Shrivastava, Whistler peak to peak gondola ride से।